राम सीता जी जैसी जोड़ी ना कभी हुई है और ना कभी होगी, लेकिन इस जोड़ी को भी दुख उठाने पड़े। सीता माँ तो राम जी के अलग होना ही पड़ा। आपके साथ ऐसा ना हो, इसके लिए शादी वाले दिन लड़का और लड़की अपनी राशि के मुताबिक पूजा करें। आपको कैसे पूजा करनी है वो जानिए। मेष राशि वाले लोगों को इस दिन भगवान गणेश जी के दर्शन जरूर करने चाहिए अपने शादी के दिन, और गम गणपते नमः की नौ माला का जाप करें। वृषभ राशि वाली कन्या हो या you know bride हो या ग्रूम हो, पूजन करें और दुर्गा चालीसा का पाठ करें। मिथुन राशि वाले बॉय या गर्ल, कोई भी ब्राइड या ग्रूम, शिव शक्ति की आराधना करें। कर्क राशि वाले लोग अगर इनकी शादी हो रही है तो गुरु के दर्शन करें और शिव चालीसा पढ़ें। सिंह राशि वाले बच्चे सुबह सूर्य दर्शन करें और आदित्य हृदय स्तोत्रम का पाठ करें। कन्या राशि वाले लोग इस राशि वाले दुर्गा दर्शन करें और गणेश चालीसा पढ़ें। तुला राशि वाले लोग राधा कृष्ण के दर्शन करें और कृष्णाष्टक या ओम नमो भगवते वासुदेवाय की माला का जाप करें। वृश्चिक राशि वाले लोग शिवजी के दर्शन करें और शिवजी के द्वादश नाम का उच्चारण करें। धनु राशि वाले लोग भगवान के दर्शन करें और गुरु का पाठ करें। मकर राशि वाले लोग हनुमान जी के दर्शन करें और हनुमान चालीसा का पाठ करें। कुंभ राशि वाले लोग राम सीता के दर्शन करें और राम रक्षा स्तोत्र का पाठ करें। और मीन राशि वाले लोग गणेश जी या साईं बाबा के दर्शन करें और साथ में ब्रह्म बृहस्पति नमः की नौ माला का जाप करें। शादी में कुंडली का विशेष स्थान होता है। अगर कुंडली नहीं मिली तो सबसे बड़ी शादी असफल हो सकती है। सबसे पहले जानिए कुंडली दोष क्या होता है, फिर मैं आपको कुंडली दोष दूर करने के उपाय भी बताऊंगी। शास्त्रों के मुताबिक दूल्हा दुल्हन के 36 गुणों में से कम से कम साढ़े सोलह गुण जरूर मिलने चाहिए, लेकिन नाड़ी दोष से बचना बहुत जरूरी है। अगर नाड़ी दोष का परिहार ना हो तो 28 गुणों के मिलने पर भी शास्त्र शादी की अनुमति नहीं देते हैं। बहुत जरूरी हो तो 16 से कम गुणों और अष्टकूट दोषों की स्थिति में भी कुछ उपायों से शांति करा के शादी कराई जा सकती है। इस स्थिति में लड़की का नाम बदलकर मिलान को शास्त्र के मुताबिक बनाया जाता है। अब सवाल ये उठता है कि अगर कुंडली दोष हो तो आपको क्या उपाय करने चाहिए, तो आइए उसका जवाब भी दे देती हूँ।